चुली विस्तार से खरो करो कर लेते हैं सबसे पहले बड़ी ख़बर है दिले में नकसलवात पर आज बड़ी बैठक होने ज़ा रही है ग्रह मंत्री अमिश्या लेंगे नकसलवात पर बैठक बैठक में नकसली प्रभावित राज्चों के सियम शामिल होगी तो देखें मुख्यमंत्री मुहन यादव और आपको बता दे 36 गड़ के सियम बैठक में शामिल होगे बैठक में नकसलवात को लेकर चर्चा होगी तो जिस तरह से आपको बता दे नकसलवात सबसे बड़ी समस्या है 2026 तक इस समस्या को लेकर बाक्चित की जाएगी मन्थन किया जाएगा कि 2026 तक कैसे नकसलवात को 36 गड़ और MP से समाप्त करना है आपको बता दे आज एक बड़ी बाठक होने वाली है मुखे बंद्री मूहन यादव और दिल्ली के CM भी इस बैठक में आज शामिल होंगे देखे 36 गड़ के CM इस बैठक में मौझूद रहने वाले हैं साथी जो नकसल प्रभावित राज्य है बिल्कुल दिल्ली में ये बड़ी बाठक है और देखे 36 गड़ MP समेथ और भी राज्यों के CM भी यहाँ पर शामिल होंगे और चले जानकारी भी लेते हैं हमारे साथ सहियों की जोड़ चुकी है नीलम हमारे साथ भुपाल से जुड़ गएंगे नीलम से भी चर्चर करेंगे हमारे साथ अंकुष जुड़ गया है अंकुष पहले आप बताइएगा देखे 36 गड़ के CM भी पहुच रहे हैं दिल्ली में जो बैठक होने जा रही है वो नकसल प्रभावत राज्यों की मुख्मंतियों के साथ आज के देख रहे मंत्री बैठक करेंगे बैठक में निश्चे तोर पर जिस तरीके से नकसलवाद का जो प्रभाव है दसराज्यों में तो जिसमें 36 गड़ भी शामिल है तो उन उस तर्भाव को कैसे खती किया जा सकता हैं तमाम इश्यों पर चर्चा होनी है इसके अलावा 36 गड़ में हाली में दो बड़े एंकांटर हुए हम दोने दोनों बड़े एंकांटर में बड़ी मात्रा में नक्सलियों का एंकांटर किया गया है तो इसको लेकर भी चर्चा की जाएगी 36 गड़ का बस्तर संभाग यह वह संभाग है जो करीब पांच राज्यों से खिरा हुआ है और पांच राज्यों की बॉर्डर यहां पर है ऐसे में तयलंगाना, उरीसा, महराज्ड ऐसी यह बॉर्डर वो है जहांसे नक्सली केतिविदिया जो हैं लगातर संभाग हो थी है इन बॉर्डर पर डगसलीओं को कैसे रोपा जा सकता है वहां पर नक्सलवाद को कैसे पूरी तरीके से खत्रिक होंता है इन तमाम विशो सब्सक्राइब करते हैं लेकिन जिस तरीके से 36 गड़ में सुरक्षपलों की गतिविदियां बंगती हुई दिखाई दे रही है उस लिहाद से वाला जा रहा है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार पासायुक्त कारवाई जो है वो नक्सलबाद पर कड़ती हुई नजरा रही है अभी हम देखा है कि दंतेवाडा जिले में ही अभी दो दिन पहले ही एक बड़ा एंकाउंटर किया गया है जो जिसमें 31 नक्सलियों को धेर किया गया है 36 गण का अब तक का सबसे बड़ा नक्सलिय एंकाउंटर है जिसमें संख्या के साफ़ सदेखे तो एक साथ एक बार में 31 नक्सलियों को मारा गया है जो इसके पहले कभी नहीं वो पाया दक्षेड अबूजमान के जंगलों में इस एंकाउंटर को अंजाम दिया गया है यह वही अबूजमान है जहां पर कभी फोर्सेस पहुँच नहीं पाती थी अंचुआ यह इलाका यह कहलाता था लेकर अब धीरे धीरे फोर्सेस बढ़ रही है तो स्वाबावे के जिस सरी अब दोरा हुआ था चला था और बैटकों में रड़नीती बनीती पर कही न कहीं कहीं काम होते हुए दिखाई दी रहा है इन तमाम विशियों को लेकर आज दिली में जो है बैटक होगी राच्य को अगर किसी भी आवश्यक्ता है केंदर सरकार से कोई मदद लेनी है तो उस हमारे साथ जुड़ी हुई है नीलम देखिए 36 गण में लगातार घटनाय सामने आती है नकसली यहाँ पर लगातार एक्टिव है हाला कि सरकार और पुलिस प्रशासन के ओर से लगातार जवाब दिया जा रहा है लेकिन अगर MP की बात करें चाहे डिंडोरी बाला घाट MP में इसको लेकर भी MP को लेकर भी चर्चा की जाएगी किस तरह की रणीती इस बाठक में देखने को मिल सकती है बिलकुल और नीलम साथी ये भी बताईएगा अपडेट जरा दीजेगा इसमें चुकि आपने इससे पहले बोला था कि थोड़ी देर में विज्ञान भवन के समय के हम बात करें तो विज्ञान भवन में सुबह 10 बजे से बैठक शुरू होगी और CM भी जो है रवाना होने ही वाले होंगे उस बैठक के लिए हम बात करें अगर मध्यप्रदीश के संशेप में यहाँ पर संदर्व में तो देखे मध्यप्रदीश के में नकसलवादिय क्योंकि एक्टिविटी जो है कभी-कभी देखने को मिलती है खास तौर पर जो मध्यप्रदीश का बाला घाट मंडला और डिंडोरी यहां की कुछ ऐसी विधान समय है जहां पर जो है नकसलवाद को लेकर के हमीशा ही सेंसिटिव जोन माना जाता है हालकि यहां से चतिसग से लगा हुआ है इसलिए अक्सर यह माना जाता है कि जो चतिसगर के आसपास के जितने भी लाके हैं नकसलवाद के प्रभावित वहां से नकसलवादी जब भी कोई बड़ा ऑपरेशन होता है छुपकर जो है इन लाकों में आ जाते हैं तो ऐसे में क्या अभी स्थितिया है सुरक्षे जिन्सियों के पास मध्य प्रदेश को लेकर के क्या इंपूर्ट से क्या यहां पर भी जो खत्रा है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और उसे किस तरह से जो है नियंत्रित किया जा सकता है इन तमाम बिंदूओं पर जो है चर्चा की जाएगी सिया मोहन याद जो बॉर्डर है वहां पर किस तरह के अक्टिविटी नजर आ रही है इसे लेकर कि मध्य प्रदेश की तरफ से क्या काम किया जा रहा है मध्य प्रदेश पुलिस कितनी चौकरनी है सुरक्षे जिन्सियों के पास क्या कुछ इंटेलिजन्स के इंपुट है इन तमाम बिंद कि कहना चाहिए कि अलग-अलग गतिविधियां यहां पर दर्ज की जा रही है बीते दिनों और भी जो है सरकार की तरफ से कलेक्टर्स को यह ओडर दिये गए हैं कि वो एने से लगा सकते हैं क्योंकि ऐसे इंपुट है कि मध्य प्रदेश की शांती को भंग करने जैसे आसम आसमाजिक तत्व जो है लगतार एक्टिव हो रहे हैं और उनमें क्या नक्सलवादी या माओवादी जिससे कोई यहां पर आसमाजिक तत्व है जिनकी गतिविधी मध्य प्रदेश में बढ़ती हुई नजर आ रही है और उसे किस तरह से कम किया जा सकता है कंट्रोल किया जा सकते है किस तरह का एक्शन प्लैन यहाँ पर प्रदेश की लिहास से हो सकता है दिन तमाम बंदों को लेकर कि जो है चर्चक की जाएगी जाए और क्या खास इस मीटिंग में रहने वाला है यह हम जान लेते हैं राहुल से राहुल हमारे साथ जोड़ गए हैं दिली से ज खत्म कर दिया जाएगा राजियों में कई राजियों के cm भी इसमें शामिल हो रहे हैं मद्यप्रदेश 36 कर के cm भी इसमें शामिल होंगे खास तौर पर चश्वतिजगर में अलग रणीती चल रही है नकसलवाद को खत्म करने को लेकर और क्या खास रहेगा आपडेट है दिखे अगर आज की बैटक की बात करेए, साड़े दसबजे बैटक की शुरुवात हो जाएगी, दसबजे मीडिया के सामने हो सकता है, वक्तिववे देंगे ग्रह मंतरी अमिश्या उसके बैटक की शुरुवात होगी, बैटक में दो तरीके से रहेगा एक तो आठ राज्यों के मुख्य मंत्रियों को बुलाया गया है जिसमें 36 गड़ है, मद्य परदेश है, उड़ीसा है, महारास्ट्रा है यह वो तमाम राज्ये हैं जो आमतर पर अंतर प्रदेश तेलंगाना, जो रेड आतंकवाज जिसे हम कहते हैं, रेड कॉलिडोर जिसकी बात की जाती थी, उससे जुड़े हुए राज्ये हैं, हलाकि पहले इसमें उत्र प्रदेश भी होता था, उसके अलावब पश्य मंगाल भी होता था, लेकिन अब धीरे-दीरे संकुचत हुआ है, अगर लेफ्ट विंग एक्टिविजम की बैटक की बात करें, जो केंदर राज्ये सरकार साथ में हैं, इसकी शुरुवात, मनमोहन टू सरकार में पीछे तम्रम उस वक्त ग्रे मंतरी हुआ करते थे, उस दोरान की सीमा है, जहां से आसानी से निकलना आसान रहता है, और घने बन शेतर में भी है, ऐसे में आगर इंफर्मिशन शेरिंग होती है, राज्जी और केंदरों के बीच में, तो अप्रेशन करना ज़्यादा बहतर रहेगा, खास्तों पर जम कोबरा कमंडो के, यह नहीं CRPF के जो स्पेशलाइज विंग है, जो एंटी नक्सल आपरेशन एनो में काम करती है, जो जंगल वार्फेर में निपुड माने जाते हैं, उनके साथ काम हो सकता है, इंफर्मिशन शेरिंग, दूसरा टेक्नोलोजी इंपुट कैसे हो सकते हैं, दोनों ही लिहाज से, क्या नक्सलियो को चीन से, पाकिस्तान से या भारत के बहार से, कोई टेरिर फंडिंग मिलती है, उन्हें हत्यार मिलते हैं, उन्हें टेकनोलोजी मिलती है, नहीं मिलती, और अगर मिलती है, तो उसमें इंटेलिजन्स ब्योरो, जैनी आई भी जो ग्रहम अंतराले के इंतरगत आता है, उसस क्या रोल हो सकता है, उस पर भी बैटक की जाएगी, और साथ में टेकनोलोजी की बात करें, क्योंकि ड्रोन्स बहुत सारे अच्छे आ गए हैं, जिन ड्रोन के जरिये, अगर कोई ट्रूप्स की मुव्मेंट है, लॉंग रेज पेट्रोलिंग है, कोबरा किया, किसी और रोबोट्स जा सकते हैं, वो चेक कर सकते हैं, कि आईडी तो नहीं है, आगे नकसली छुपे तो नहीं हुए, जंगल के अंदर, तो टेकनोलोजी वो ड्रोन्स की हो, हीट सेंसिंग की हो, थर्मल इमिजिंग की हो, नाइट विजन डिवाइस हो, अत्यादूनिक राइफल्स नकसल प्रभावी शित्रों में जाएंगी, जिससे जो वहां के आदेवासी लोग हैं, जो मुखे धारा से कटे हुए हैं, वो मुखे धारा में शामिल हो सके, अगर वाशिक्षा होगी, रोजगार होगा, स्वास्ते होगा, केंदरो राजे सरकार की योजनाएं होंगी, तो